तो गाइज अब हम आते हैं चैप्टर के लास्ट और सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट पे, जो है projectile motion. तो सबसे पहले समझते हैं projectile क्या होता है। A projectile is an object which is thrown in space and gravity is the primary force acting on it. तो जैसे let's say मैं एक स्टोन को, एक पत्थर को ज़मीन से फेंकता हूँ हवा में, तो उसका जो मोशन है उस मोशन के दौरान सिर्फ और सिर्फ उस पर ग्रेविटी एक्ट कर रही है और कोई फोर्स एक्ट नहीं कर रहा। अज्यूमिंग कि मैं फ्रिक्शन नहीं लगा रहा उस पर, अज्यूमिंग कि उस पर कोई ड्रैग नहीं लग रहा। और यहाँ मैंने मेंशन किया gravity is the primary force acting on it. तो प्राइमरी फोर्स मतलब ग्रेविटी का सबसे ज़्यादा इफेक्ट होगा उस पर, कोई दूसरे फोर्सेस हो सकते हैं बट फिलहाल मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस में हम दूसरे फोर्सेस को निगलेक्ट करेंगे एंड हम सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी को लेंगे, ठीक है। तो एक तो आपका एग्जांपल हो गया स्टोन थ्रोन इन एयर, उसके बाद एक एग्जांपल हो गया रॉकेट। जब हम किसी रॉकेट को uh, धरती से वो टेक ऑफ करता है, ग्राउंड से वो टेक ऑफ करता है, तो उसके बाद उसका जो मोशन होता है उस पर सिर्फ और सिर्फ जो आ, मतलब प्राइमरी फोर्स है वो ग्रेविटी है रॉकेट पे एज अ सिस्टम। तो उसमें भी ग्रेविटी, मतलब रॉकेट भी अपने आप में projectile है। फिर मैंने आपको बोल लिया कि सैटेलाइट, तो सैटेलाइट भले कभी अर्थ पे आके क्रैश नहीं होती, भले वो अर्थ को ऑर्बिट करती रहती है, बट वो भी एक projectile है क्योंकि उस पर भी सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी एक्ट कर रही है। सैटेलाइट जो अर्थ से ग्रेविटेशनली बाउंड होती है उस पर और उस पर और कोई फोर्स ऑपरेट नहीं कर रहा होता, ठीक है। तो इसको बोलते हैं projectile motion. अब projectile motion में अ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि जो भी projectile होता है आपका, जो भी चीज़ को हम स्टडी कर रहे हैं, उसका जो पाथ होता है ना वो हमेशा curve toward centre of the earth होता है। तो जैसे मैंने एक स्टोन फेंका ओरिजिन से एंड वो ऐसे पर्पल जी जो पाथ है इस पे आके यहाँ आके मान लो लैंड हो गया। तो देखो projectile motion की एक और एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि इसका जो पाथ बनता है ना, ये वाला पाथ, ये पाथ स्ट्रेट लाइन सर्कल ऐसा कुछ नहीं होता, इसका एक यूनिक पाथ होता है projectile का, ठीक है। उसकी ट्रेजेक्ट्री हम पढ़ेंगे बाद में, बट ये ऐसा पाथ बनता है projectile motion में, और ये पाथ कौन सा है ये हम बाद में जानेंगे। तो मान लो हमने ओ पॉइंट से एक स्टोन को फेंका एंड then उसको कोई एंगल थीटा पे फेंका विथ हॉरिजॉन्टल, एंड then वो ऐसे पाथ फॉलो करके नीचे गिर गया। तो ये जो पाथ है ना, इस ये कर्व्ड है toward centre of the earth. कैसे? देखो ये आपका अर्थ हो गया, ये जो नीचे रेड लाइन बनाई है ये आपका अर्थ हो गया, तो अर्थ का सेंटर कहीं नीचे की तरफ होगा, ठीक है। तो ये जो ये जो पत्थर है ये अगर ग्रेविटी ना होती तो ये ऐसे निकल जाता, पर ये मुड़ रहा है और ये कौन से डायरेक्शन में मुड़ रहा है, नीचे की तरफ मुड़ रहा है। तो नीचे क्या है, सेंटर ऑफ अर्थ। तो बोल सकता हूँ कि ये जो पाथ है curve toward centre of earth होता है, ठीक है। तो projectile motion हम जो अभी पढ़ेंगे हमारे सिलेबस में तीन टाइप के हैं। सबसे पहले ऑब्लिक projectile motion, ये वो वाला केस है जिसमें जो, जो मैंने आपको अभी दिखाया कि अ स्टोन या particle is thrown at an angle of theta from horizontal and ऐसा पाथ फॉलो करके वो गिर जाता है। तो ये जो, ये जो थीटा एंगल पे थ्रोन, ये जो केस है ना, ये होता है ओब्लिक, यानी ओब्लिक यानी किसी एंगल पे, ठीक है। तो ये हो गया ओब्लिक projectile motion. सिमिलरली एक होता है हॉरिजॉन्टल projectile motion. यहाँ क्या है, यहाँ मेरे पास एक बिल्डिंग है, कोई टावर है, ऐसा कुछ है, टावर की कुछ हाइट है कैपिटल एच। मैं इस, मैं किसी स्टोन को यहाँ से फेंक रहा हूँ किसी स्पीड यू से, एंड फिर वो जाके ऐसे गिरेगा, ठीक है। तो ये, ये जो केस है ना, ये हॉरिजॉन्टल projectile motion, क्योंकि यहाँ पे, अ, जो projectile है अपना, जो अपना स्टोन है वो projectile है, उसको हॉरिजॉन्टली हमने फेंका है, तो ये हॉरिजॉन्टल projectile motion का केस हो गया। ये कोई टावर या बिल्डिंग हो सकता है, ठीक है। तो जो हमारे सिलेबस में फ़िलहाल है वो एक तो ओब्लिक है, हॉरिजॉन्टल है, एंड तीसरा है projectile motion on an incline plane, ठीक है। तो ये मैं कह सकता हूँ कि चैप्टर का सबसे, अ, टफेस्ट पार्ट है अगर आप इसको समझो नहीं, ठीक है। अगर आपने इसको नहीं समझा तो ये आपको बहुत टफ पड़ने वाला है, पर अगर आपने इसका कॉन्सेप्ट पकड़ लिया तो ये फेयरली ईजी है। तो इसमें क्या है कि इसमें आपका एक इंक्लाइन प्लेन होता है, उस पर आल, उसका एंगल होता है अल्फा, ठीक है। उस पर आप एक projectile को प्रोजेक्ट करते हो एट एन एंगल थीटा, ठीक है। ये एंगल जो थीटा है ये बनाता है आपका पार्टिकल इंक्लाइन प्लेन के रिस्पेक्ट में, एंड देन वो फिर ऐसे जाके ऐसा मोशन फॉलो करके यहाँ गिरता है। तो ये जो है ना, ये है projectile motion on an incline plane, तो इसका मोशन कुछ ऐसा बनेगा। एंड यहाँ पाथ आप देखोगे तो यहाँ पाथ जो बनेगा वो पहले जैसा नहीं बनेगा, इसका एक यूनिक पाथ होगा। तो ये सारा जो है ये हम समझेंगे, ठीक है। ये तीन टाइप के मोशंस हम समझेंगे, तीन टाइप के projectile मोशंस। तो, अ, अगले वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे ओब्लिक projectile motion से।